बैठना और खुद की शकल देखना और अपने माबाप को कोसना जिन्होंने तुम्हे पैदा किया हाँ मैं पहाड़ों में रहता हूँ शहर में नहीं एक छोटे से गाउं में घर है मेरा एक गरीब परिवार का लड़का जिसके सपने बहुत बड़े हैं ये है मेरा शोटा सा घर, हाँ, ये मेरे लिए किसी महल से कम नहीं है, और ये मेरा भाई, जिसने बच्पन से लेकि आज तिक मेरे हर सपने को पूरा किये, और मेरा एक सपना है, I.S. अफिसर बनने का, और हाँ इससे मिलिए, ये है मेरी चाहने वाली, साप शब्दों में बोल में क्या हर्ज है, बस मेरा वीर अच्छा दिखना चाहिए, और जोटे है, घर में हम अचार के साथ रोटी क्यों ना खाए, क्या फरक पड़ता है, बस किसी को पताना तोड़ी है, पर पतानी भाईया मेरे सपने का क्या होगा, I.S. ओफिसर बनने का सपना है मेरा, 25 जून 2006 क हमारे गाव में DM साहो की इंट्री होती है, अरे, DM साहो आ गए, मैं बहुत ही हैरानी से उनको देखता रहा, कि कैसे इतने सारे लोग उनके स्वागत में लगे हैं, उनके प्रती लोगों की रिस्पेक्ट देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा, तब मुझे अंदर से एक मो करता, खेतों के काम करता, और जब भी मुझे टाइम मिलता मैं किताब खुलकर बैठ जाता, अरे, किस सोच में पढ़ गया छोटे, अरे, कुछ नि भीया, और तु टेंशन नहीं लेना, तुझे जिस चीज़ की जरुवत है, तु मुझे बोलना, और तेरा भाई है अभी, भाईया, बस आगई मैं चलता हूँ, और 20 रुपे बस का किराय लेकर, मैं गाउं से शहर पढ़ने के लिए जाता रहा, अरे, सोरी रिया, मैं थोड़ा से लेट हो गया, अरे, प्लैन कुछ नहीं है, बस थोड़ी बुक्स लेनी है, तु मार्केट चलोगी मेरे साथ, अरे, अरे, भाईया, आप तो बहुत बढ़िया दिखते हो, आप पुलीस में हो ना, हाँ, इंस्पक्टर हूँ मैं, और तुमारा नाम सुना है, बढ़ाई में बहुत अच्छे हो, अरे, सर, मेरा भी सपना है, मैं भी एक I.S. अफसर बनना चाहता हूँ, सपना तो मेरा भी एक अरे, किरदार कालपनिक है, वैसा ही आप भी होता है, समझें? अरे, नहीं वे, आगर किसी चीज के लिए कड़ी मेहनत करी जाए, तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, लगता है, तुम्हार पास ना, बहुत था है, पर मेरे पास थी, क्योंकि मैं न, ड्योटी वाला बनता हू बाई रिया मुबारा को यार, अरे भाईया, आजना मेराम को रॉआ, आप भही रुको में आता हूँ, लगता है भाईया, वो आगए मैं उन्हें ले के आता हूँ यहाँ, आसपास कोई घर भी नहीं दिख रहा है, बस आप एक मिनुट रुको में आ रहा हूँ, ओके ओके ठीक है, आप जल्दी आजाओ, परे कहा है उसका घर, अरे यार, यही रोट पे तो खड़े रहने के लिए बोला है उसने, तेरी यादों के साए से, दिल का लगाना था शगुन, तेरे सद के मेरी सारी जिन्दकी, रांजणा, ओ रांजणा, वे रांजणा मेरे यार, वे रांजणा, ओ रांजणा, वे रांजणा मेरे यार, चली घर चलते हैं, अरे यहां पास में है घर मेरा और आज ये पहली बार मेरे घर आ रहे हैं इन्हें ये तो पता है कि मैं गरीब हूँ पर कितना गरीब हूँ ये पता नहीं है और ये हैं हमारा शोटा सा घर ये तुमारा घर है ये मिलिये मेरे भाईया से अरे चलो अंदर चल के बैठो नहीं हम यही बैठते है नौ ठीक है मैं आपके लिए पानी लेके आता हूँ ठीक है यह परदन पर पानी पीखे आता हूँ यार मैं नहीं रह पाऊंगा यहाँ पर मेरा तो दम गुट रहा है तुझे पहले देखना चाहिए ना बॉइफ्रेंड का घर कैसा है बंदा कैसा है तुझे यहाँ लाके मेरा दिन भी खराब कर दिया इतने भी स्टेंडर्ड नहीं की रहे हमारे अरे क्या हुआ आप ठीक तो हो ना गर्मी वगरे तो नहीं लग रहे है ना नहीं हमें का गर्मी हो रही है यहाँ पर तो ऐसी लगा है ना अरे भाईया आप भी कैसा मजाग करते हो अरे भाईया ने आपके लिए स्पेशल नौनवेज का इंतदाम किया है बस थोड़ी देर अभी भाईया बना रहे हैं अरे आप लोग बाहर धूप में क्यों खड़े हो अंदर चलके बैठो ना नहीं नहीं हम यहाँ पिल ठीक है चूले पर खाना बनाते हो और यहाँ मुझे लग रहा था कि मैं उससे प्यार तो करता हूं लेकिन मेरे और उसके स्टैंडर में बहुत फरेक है लेकिन फिर भी कईना कई मन में यह चल रहा था कि आज अगर मेरा बूरा है तो कल अच्छा होगा क्योंकि मैं अपने कल को सु कभी कहना सका आज कहता हूं पहली दरफा ऐसे चुले से खाना बना हुआ खाएंगे हम तुम्हें खाना हो तो खाओ मैं जा रहा हूँ रुकूर मैं प्रिंस से बात करती हूं प्रिंस सुनो ना मुझे तुमसे कुछ इंपोर्टेंट भात करनी है हम बोलो वो चार तक किया से इंपोर्टेंट डूटी से कौल आया था तो हमें जाना पडेगा अरे भीया ने इतना प्यार से खाना बनाया है आप खाना खालो फिर चले जाना अरे समझा करू यार शार कि आज इंपॉर्टन कॉल है मुझे छोड़ेगा कौन सो मुझे जाना पड़ेगा तुम्हारा बर्दे न हम कॉलेज में सेलिब्रेट कर लेंगे हैपी बर्दे हां पाई ये जिसम है तो क्या रूह का लिबास है और उस दिन के बाद वो मुझे कभी ने मिली और उसने मेरा न अरे मैंने ऐसे क्या गलती कर दी तीन चार दिन से देख रहा हूँ ना आप मेरा कॉल पिक कर रहे हो मैंने आपको कॉलेज में भी ढूंडा आप वहां भी नहीं मिले बस अधर मुझे पहले पता होता नो कि ये कच्छरे के डब्बे में तुम मुझे बुलाने वाले हो मैं क इसी बातों को सुनकर दिल से बुरा दो लगता था लेकिन क्या करूँ गरीब होना सहना पड़ता है आज के बाद अपकी मुझे सकतन मत दिखाना आई अस ओफसर बनना मेरा सपना था लेकिन उस दिन से जिद बन चुकी थी और बच्पन से सुनते आ रहे थे कि इतिहास के पन्नों में जिनके नाम दर्जय वो हम में से याम आदमी है तो उन शक्स में मेरा नाम क्यू नहीं और ऐसे कही साल बीद गए घर की कंडिशन बूरी होने के कारण दिन बर भाहर मैंनत करता खेतों के काम करता और जब भी मुझे टाइम मिलता मैं किताब खोलकर बैठ जाता बेना ट्यूशन क्लास के आई इसके एक्जाम भाई हमारे पास इतने पैसे निये कि मैं इसके लिए ट्यूशन लगा सकूँ और तुझे पता इसके स्टडिस तो बहुत महेंगे रहते हैं अरे भाई तो टेंशन मतले मेरा एक दोस्त है उसकी चाचा जी है चला हम उनसे बा बाई तेरी चाचा जी के ट्यूशन क्लास के लिए तो टेंशन मतले मेरे नोट्स लेके जाना और स्टेडी कर लेना और इसे तरह दोस्त के नोट्स लेकर दिन रात पड़ा ही करता रहा रिया का भाई हूं मैं मुझे मालू है रिया से तू सच्चा प्यार करता है चल मेरे साथ रिया से प्यार करता है तू अहां पसंद करता हूं मेरे लिया को तेरी हिम्मत कर से हुए मेरे भेहन से बात करने की जानता है तू मुझे इस शहर का डॉन हूं है और आज के बाद मेरे भेहन से तू बात करते भी दिखा चांड से मार दूगा तुझे यार चार देन होगे बहिया को जेल पे अबितक तो बेल भी नहीं होरी तूम तो पुलिस में हो ना तूम कुछ नहीं कर सकते यार मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इतने बड़े पोस्ट पी नहीं हूँ कि तेरी मदद कर सकता हूँ और अगर मैं तेरी मदद करता हूँ तो मेरी जॉब को खतरा हूँ सकता है क्योंकि तेरा भाई क्रिमिनल है तो अब क्या कर सकते हैं? काम कर सकते है हमारे new DM साब है मैंने सुना है, वो रखते हैं और बहुत अच्छ से है तो कब में सकते हैं उनसे? कल की appointment ले लेते हैं उनसे मैं कोशिश करता है क्या तुम्हें लगता है DM सर हमारी मदद करेंगी? हाँ मैंने सुना तो है कि वो सबकी मदद करते तुम ऐसा करना तुम उनको थोड़ी ज़ादा रिक्वेस्ट करना शायद वो हमारी मदद कर दे यार मैं मुझे तो बिलीव ही नहीं हो रहा है और आयास ओफिसर यार बिलीव तो मुझे भी नहीं हो रहा है एक काम करो जो बाहर बैठे हैं उन्हें अंदर बेज़ दो स्क्यूज मी सर ने आपको केबिन में बुलाए कुछ पताने के जुरूरत नहीं है आपका भाई एक क्रिमिनल है और डियम ओफिसर होने के ना थे मेरा फर्ज बनता है कि मैं जनता के हित में काम करूँ ना कि किसी क्रिमिनल को सपोर्ट करूँ इसमें आपको कोई हल्प नहीं कर पाऊंगा प्लीज प्लीज हल्प मी प्लीज आप तो मुझसे प्यार करते थे न करता था करता हूँ नहीं तुमसे प्यार करना मेरे लाइब के सबसे बड़ी गलती थी पर उस गलती से मैंने बहुत कुछ सेख लिया तुमने तो मेरी गरीबी का मजाग उड़ाय था न क्या बोला था तुमने वो कचरे के डब्बे जीसा घार है तुमारा दरसले तुमारा कसूर नहीं है ये दुनिया की रीत है जब हम निचले तपके से निकल के आते हैं न मतलब जब हम आर्थिक रूप से विपान होते हैं तो अक्सर हमारी गरीबी को लेकर हमारा मजाग उड़ाय जाते हैं तो हमारी उसी गरीबी को बहुत तबज्ज़ दिया जाता है और उस गरीबी को लेकर बहुत सारी कहानिया बन जाती है कि कैसे एक किसान का बेटा आई एस ओफसर बन जाता है सोरी मैं आपकी कोई हेल्प नहीं कर पाऊंगा आप जा सकते हैं तेरे बारे मैं ना सोचू ऐसी रात नहीं है पर तू थोड़े दि मेरा तेरी उकात नहीं अगर जिन्दगी में कुछ करना चाते हो ना तो सबसे पहली बात अकेले रहना सिखो क्योंकि कोई अपना नहीं है सब टांग खिजने में रगे रहते हैं अपना कोन है? अपने माबाप, पेरेंस उनके इलावा हम हमारी फिकर किसी को नहीं है अब कुछ लोग बोलेंगे कि आयस ओफिसर कितना इजले दिखा दिया कि कैसे एक लड़का आयस ओफिसर बन जाता है लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि जो आयस ओफिसर बने है